एक बार की बात है, एक हरे भरे जंगल में सैमी नाम की एक मिलनसार गिलहरी और फेलिक्स नाम की एक चतुर लोमड़ी रहती थी। सैमी को पेड़ों पर चढ़ना और मेवे इकट्ठा करना पसंद था, जबकि फेलिक्स को जंगल की खोज करना और भोजन की तलाश करना पसंद था। एक धूप वाले दिन जब सैमी बलूत के फल इकट्ठा कर रहा था, उसने फेलिक्स को दूर से उसे देखते हुए देखा। सैमी ने दोस्ताना मुस्कान के साथ लोमड़ी के पास जाने का फैसला किया। हेलो फेलिक्स, क्या आप मेवे इकट्ठा करने में मेरे साथ शामिल होना चाहेंगे? सैमी ने प्रसन्नतापूर्वक पूछा। सैमी के निमंत्रण से फेलिक्स आश्चर्यचकित हुआ, लेकिन उसने उत्सुकता से सिर हिलाया। साथ में वे जंगल में घूमते रहे, बलूत का फल इकट्ठा करते रहे और एक दूसरे की कंपनी का आनंद लेते रहे। जैसे जैसे उन्होंने एक साथ अधिक समय बिताया, सैमी और फेलिक्स को पता चला कि उनमें कई चीजें समान हैं। उन्होंने कहानियां साझा कीं, खेल खेले और एक साथ जंगल के नए हिस्सों की खोज की। अपने मतभेदों के बावजूद गिलहरी और लोमड़ी सबसे अच्छे दोस्त बन गए। वे एक दूसरे का ख्याल रखते थे, अपना भोजन साझा करते थे और हर सुख दुख में एक दूसरे के साथ खड़े रहते थे। एक दिन जब वे एक नदी के पास खेल रहे थे, उन्होंने मदद के लिए चिल्लाने की आवाज सुनी। यह एक हिरण का बच्चा था जो पानी में गिर गया था और तैरने के लिए संघर्ष कर रहा था। बिना किसी हिचकिचाहट के सैमी और फेलिक्स हरकत में आ गए। फेलिक्स ने अपनी चतुराई का उपयोग करते हुए शाखाओं से एक अस्थायी पुल बनाया, जबकि सैमी ने हिरण के पतन को रोकने के लिए पत्तियां इकट्ठी कीं। दोनों ने मिलकर हिरण के बच्चे को बचाया और उसे सुरक्षित वापस किनारे पर ले आए। आभारी हिरण ने उन्हें बहुत धन्यवाद दिया और हमेशा उनका दोस्त बने रहने का वादा किया। उस दिन से जंगल में सैमी और फेलिक्स को नायक के रूप में सम्मानित किया जाने लगा। उनकी दोस्ती ने न केवल एक जीवन बचाया था, बल्कि जंगल के जानवरों के लिए शांति और सद्भाव भी लाया था। गिलहरी और लोमड़ी एक साथ जंगल में घूमती रहीं। उनकी दोस्ती का बंधन हर गुजरते दिन के साथ मजबूत होता गया। कहानी का नैतिक: सच्ची दोस्ती की कोई सीमा नहीं होती और किसी भी बाधा को पार कर सकती है।